जब हम किसी को प्रणाम करते हैं, उन्हें नमस्कार करते हैं या हमें कोई प्रणाम करता है, तो अनायास ही हमारे मुँण से निकलता है, खुश रहो, God bless you, सदा सुखी रहो। यह जो प्रणाम के उत्तर में हमारे मूं से निकलते हैं न यह कोई साधारण शब्द नहीं है यह दुनिया के सबसे कीमती शब्द है आजकल हम इन बातों को महत्वदेना बंद करते जा रहे हैं पर यकीन मानिए जो प्रणाम के जवाब के रूप में आशरवाद हमें मिलता ह यह हम किसी को देते हैं वो सौ फीसदी चमतकारिक शब्द होते हैं बेश कीमती शब्द होते हैं एक बहुत प्यारी कथा कहने जा रही हूं महाभारत का युद्ध चल रहा था एक दिन दुर्योधन के व्यंग से आहत होकर बेश्म पितामा यह घोशना कर देते हैं कि मैं कल पांडवों का वद कर दूँगा इस घोशना का पता जैसे ही पांडवों को चलता है तो उनके शिवर में बिचैनी बढ़ जाती है सभी को भीश्म पितामा के शमताओं के बारे में पता था इसलिए सभी अनिष्ट की आशंक्या से परिशान हो जाते हैं तभी श्री कृश् स्वयं तो शिवर के बाहर खड़े हो जाते हैं पर वो द्रौपदी से कहते हैं कि अंदर जाकर पितामा भीश्म को प्रणाम करो जैसे ही द्रौपदी ने शिवर के भीतर जाकर पितामा भीश्म को प्रणाम किया तो पितामा भीश्म के मुख से द्रौपदी के लिए ये आ आशिर्वाद निकला अखंड सौभाग्यवती भव जैसे ही ये आशिर्वाद उनके मुक से निकला उसी शन उन्हीं समरन हो आया कि आज ही तो उन्होंने पांडवों के वत की घोशना की थी और स्वम ही उन्होंने द्रौपदी को अखंड सौभाग्यवती रहने का क्रिश्न लाए हैं तब द्रौपती ने कहा जी पिता महा और वो शिवर के बाहर ही खड़े हैं शिवर से बाहर निकल कर दोनों ने एक दूसरे को प्रणाम किया और पिता महा भीश्म ने कहा मेरे एक वचन को मेरे ही दूसरे वचन से काटने का काम केवल क्रिश्न ही कर सकते है शिवर से वापस लोटते समय, श्री कृष्ट में द्रौपती से कहा, तुम्हारे एक बार जाकर पिता महा को प्रणाम करने से, तुम्हारे पतियों को जीवन दान मिल गया है, अगर तुम प्रति दिन भीश्म धृत्रास्ट द्रोणोचारे आदी को प्रणाम करती होती, और हर घर में कलह कलेश का वातवरन रहता है, वो कहीं न कहीं इस बात के मूल से जुड़ा है, कि हम संसकार भूलते जा रहे हैं, हम जाने अंजाने अपने बड़ों की उपेक्षा करने लगे हैं, याद रखना कि हर चीज पैसे से खरीदी नहीं जा सकती, और ये भी याद रख कि हर बात का जवाब गूगल से नहीं मिलता, उसके लिए बुजूर्गों के पास भी बैठना पड़ता है, शरीर की खुराक के साथ साथ हमारी आत्मा को भी खुराक चाहिए, जो संसकारों से हमें मिलती है, हम भूलते जा रहे हैं आशरवाद के महत्व को, आशरवाद एक कवच की तरह होता है, जो हर बाधा से हमारी रक्षा करता है, कितनी सुन्दर बात कहीं है किसी ने, प्रणाम अनुशासन है, प्रणाम शीतलिता है, प्रणाम आदर सिखाता है, प्रणाम से सुविचार आते हैं, प्रणाम जुकना सिखाता है, प्रणाम क्रोध मिटाता है, प्रणाम आसूध हो देता है प्रणाम अहंकार मिटाता है प्रणाम हमारी संस्कृती है आप सभी को मेरा साधर प्रणाम फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखना और हमेशा मुस्कराते रहना अपना प्रणाम आसुटी है